हे गाईज जेस जेज और आज किस वीडियो मैं Spider Man Far From Home Movie की एंडिंग स्प्रेंट देने वाला हूँ और साथी साथ पूरी मूवी की स्टोरी भी बताने वाला हूँ तो हाँ ये एक स्पोलर वाले वीडियो है और प्लीज वीडियो को अन तक जरूर देखे तो मूवी की सुर्वात होती है मेक्सिको के एक छोटे से गाउं से जहां Nick Fury और मारिया हिल एक अचानक से आये तुफान की जाच करने आते हैं और फिर वहां मिस्टेरियो भी आ जाता है और अचानक से वहां अर्थ एलिमेंट आ जाता है इधर New York सहर में Midtown School में आठ मैने पहले जो जो राग बने थे वे फिर से आ जाते हैं और अपनी पढ़ाई और लाइफ को फिर से शुरू करते हैं Midtown School यूरोप में दो सब्ता की summer vacation और्गनाइज करता है लेकिन पीटर अभी भी Iron Man की मौत पर सोच रहा है फिर पीटर एमजे को ट्रिप के समय प्रपोस करने का प्लैन बनाता है आगे पीटर की आंट एक फंड इखटा करती है ताकि होमलेस लोगों को घर मिल सके वहाँ हैपी आ जाता है और पीटर को Nick Fury से कॉल पर बात करने के लिए कहता है पर वो कॉल कार्ट देता है और वहाँ से चला जाता है और टोनी के बारे में सोचता है आगे पीटर और उसके दोस्त वेनी जाते हैं पीटर एमजे के साथ प्लेन में बैटना चाता है पर वो नहीं बैट पाता आगे बेनी सरकों में पीटर और एमजे गूम रहे होते हैं और उसी समय पीटर और उनके दोस्तों पर वाटर एलिमेंटर हमला कर देता है लेकिन वहाँ मिस्टीरियो आ जाता है और आखिरकर मिस्टीरियो और पीटर मिलके उसे हरा देते हैं आगे रात के समय पीटर से मिलने निक फ्यूरी आते हैं और उसे बताते हैं कि हमें उन्हें रोकना होगा और निक फ्यूरी पीटर को टोनी का चस्मा देता है जो बहुत ही हाइटेक रहता है फिर Nick Fury पीटर को Mysterio से मिलाता है Mysterio सभी को बताता है कि उन्हें Elementor के कारण मेरे परिवार मारे गए इसलिए मैं उन लोगों को मारना चाहता हूं आगे पीटर और सारे लोग फ्रांस जाते है पीटर उसी समें Tony का Google पहनता है और देखना चाहता है कि ये क्या का कर सकता है ये देखके पीटर काफी चौक जाता है आगे निक फ्यूरी पीटर को आग एलिमेंटर को मिस्टेरियो के साथ मिलके हराने की बात करता है पर पीटर मना कर देता है और वहाँ से चला जाता है लेकिन पीटर आखिकर मांग जाता है और निक फियूरी के दोआगा दी गई black suit को पहन लेता है और उस आग एलिमेंटर को रोकने जाता है और आखिकर दोनों मिलके उस एलिमेंटर को हरा देते हैं निक फियूरी एक नए super hero टिम बनाने का सोचता है और पीटर और मिश्टीरियो को बरलीन बुलाता है इधर पीटर और मिश्टीरियो आपस में बात करते है मिश्टीरियो ये साबित करने में सफल हो जाता है कि वो एक अच्छा आदमी है और वो उस पे टरस्ट कर सकता है और यही होता है पीटर मान जाता है कि वो एक अच्छा आदमी है पीटर मिस्टिडियो को टोनी स्टार्क की जगा समालने कहता है और उसे वो चस्मा दे देता है और वो वहाँ से चला जाता है फिर मिस्टिडियो अपनी असले दिखाता है और अपने बारें बताता है कि क्यों और कैसे उसे स्टार्क इंडरेस्टी से बाहर निकाल दिया गया था फिर वो जितने भी स्टार्क के लोग थे जो कमपनी से बाहर निकाले गए थे उसके साथ मिलके एक टीम बनाता है और स्टार्क प्रोजेक्टर का इस्तमाल करके नकली इलिमेंटर्स का इल्यूजन बनाता है ताकि वो बहुत बड़ा हमला कर सके और उसे रोक के हीरो बन जाए आगे एमजे को पता चल जाता है कि पीटर ही स्पैडर मैन है और उसे कार्निवल में लड़ाय के दोरान उसे एक चीज मिलता है वो एक प्रोजेक्टर रहता है जिससे हवा इलिमेंटर बनाया गया था अब पीटर और एमजे को पता चल जाता है कि मिस्टीरियो एक धोके पीटर कई सारे इल्यूजन से लड़ता है और आखिरकार एक ट्रेन से टकरा जाता है और ट्रेन के अंदर जाके भियोंस हो जाता है पीटर निदलेन के एक जिल में अपने आपको पाता है और वहां से बाहर निकल जाता है फिर पीटर हैपी को कोल करता है हैपी पीटर को लें इस सारे पिछully चूर्ट को हटा देता है और बहुत मिस्टीरियो के पास पहुंच जाता है मिस्टीरियो फिर से एक इल्यूजन बनाता है और पीटर को मारना चाता है पर पीटर सारे प्रोजेक्टर को तोड़ देता है और मिस्टीरियो को हरा देता है मिस्टीरियो एक ड्रोन की बंदू की गोली से मारा जाता है पीटर सभी ड्रोन को वहीं भेज देता है जहां से वह आये थे इधर मिस्टीडियो का एक साथ ही सभी फाइलो और रिकॉर्डिंग के साथ भाग जाता है MJ और पीटर मिलते हैं और एक साथ हो जाते है पीटर पाकर लेंडन से अब नियोयोक सहर लोट जाता है और MJ के साथ रहने लगता है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सस्काइब करें और उस बेल को भी दवाएं और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कितनी अच्छे लगी और हाँ इस वीडियो को लाइक भी करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक की लिए बाई